Sidharth को गए तेरह दिन बीत चुके हैं, तेरहवीं की रस्म भी पूरी हो चुकी है। दो दिन की पूजा रखवाई थी Rita माँ ने और ये जो सारी ही पूजा है वो ब्रह्म कुमारी के अकॉर्डिंग ही हुई थी और इस पूजा का खास हिस्सा बनी थी Shehnaaz Gill. Sidharth के जाने के बाद Shehnaaz Gill उस घर में ही है, Rita माँ के साथ है और Rita माँ पूरा पूरा ध्यान रख रही हैं Shehnaaz Gill का। इन दो सालों में Shehnaaz Gill ने बहुत सारा वक्त Rita माँ के साथ बिताया है। Sidharth से ज़्यादा वो रही हैं Rita माँ के साथ और बहुत ही ज़्यादा प्यारा बॉन्ड है दोनों के बीच में। Rita आंटी के लिए Shehnaaz Gill बेटी की तरह ही हैं क्योंकि दो साल से उनके साथ हैं। Shehnaaz Gill को बहुत अच्छे तरीके से समझती हैं Rita माँ और जिस तरह से Sidharth Shehnaaz की केयर करते थे, उन्हें प्यार देते थे, तो Shehnaaz का अब पूरी जिम्मेदारी आ चुकी है Rita माँ पर और वो भी उनका बहुत ज़्यादा ख्याल रख रही हैं। Rita माँ अध्यात्म से जुड़ी हुई हैं और उन्होंने अपने आप को बहुत स्ट्रांग बना लिया है। उन्होंने अपने आंसुओं को बहने नहीं दिया Sidharth के जाने पर भी और उन्हें ब्लेसिंग्स देने के लिए सभी फैंस से भी कहा। इतनी ज़्यादा स्ट्रांग है Rita माँ और अब उन्हें Shehnaaz को भी उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग बनाना है। और Sidharth की तेरहवीं के बाद Rita माँ का एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट सामने आया है गाइस। एक आर्टिकल आया है सामने, सूत्रों के हवाले से ये खबर आई है कि Rita माँ ने बहुत बड़ी बात कही है Shehnaaz के लिए। उन्होंने कहा है कि Shehnaaz को अब धीरे-धीरे इस दुख से बाहर निकलना चाहिए, उन्हें काम की शुरुआत करना चाहिए और अपने दोस्तों से भी मिलना चाहिए। Shehnaaz Gill अगर अपने आप को काम में बिज़ी रख लेंगी तो उनका ये दुख कुछ हद तक कम हो जाएगा। Shehnaaz का दुख बहुत बड़ा है गाइस, उनका ज़ख्म बहुत गहरा है, लेकिन समय के साथ-साथ चीज़ें ठीक होती हैं। और अगर वो दिन रात Sidharth के बारे में ही सोचती रहेंगी और उन्हीं के बारे में सोच सोच कर रोती रहेंगी तो वो डिप्रेशन में भी जा सकती हैं और Rita माँ ये बिल्कुल भी नहीं चाहती, इसलिए उनका कहना है कि Shehnaaz को जल्द से जल्द काम की शुरुआत कर देनी चाहिए। तो Sidharth की तेरहवीं के बाद कुछ इस तरह की बातें Rita माँ करती हुई नज़र आई हैं Shehnaaz के लिए। तो Rita माँ सचमुच बहुत ज़्यादा महान हैं जो कि अपने दुख को भूलते हुए Shehnaaz को संभालने में लगी हुई हैं। Shehnaaz ज़रूर संभलेंगी गाइस, हम सब फैंस का सपोर्ट, प्यार और दुआएं भी हैं उनके साथ और उन्हें Sidharth का सपना भी तो पूरा करना है। Sidharth और SidNaaz की बातें हम हमेशा करते रहेंगे, उन्हें अपने दिलों में हमेशा ज़िंदा रखेंगे और Shehnaaz Gill को हम हमेशा पूरा पूरा सपोर्ट करेंगे। Thanks for watching.